नमस्कार, नमस्ते। इसको अंग्रेजी में आप आसानी से कह सकते हैं हेलो। क्या कह सकते हैं? हेलो। इसके अलावा आप कह सकते हैं हाय। क्या कह सकते हैं? कह सकते हैं हाय। फर्क क्या है दोनों में? हेलो एक बहुत ही फॉर्मल शब्द है जिसका इस्तेमाल आप यकीन मानिए कहीं भी कर सकते हैं, ऑफिस में, घर में, स्कूल में, बाहर, दफ्तर, कहीं पर भी आप हेलो का इस्तेमाल कर सकते हैं। हाय का इस्तेमाल आप कर सकते हैं इनफॉर्मल जगहों पर, घर पर, दोस्तों के साथ, कॉलेज में या कैंटीन में, मॉल में घूमने गए हैं तब। यही फर्क है हेलो और हाय में। नमस्कार, नमस्ते का ही एक रूप है ये, मतलब अंग्रेजी का फॉर्म है ये, दोनों ही है। आपको जो याद रहे और जगह के हिसाब से आपको जो समझ आए आप उसका इस्तेमाल करेंगे। क्या हाल है या आप कैसे हैं। क्या हाल है कब कहते हैं, किससे पूछते हैं? दोस्तों से पूछते हैं, रिश्तेदारों से पूछते हैं, वो लोग जिनसे आपका बहुत ही दोस्ताना जैसा रिलेशन होता है उनसे पूछते हैं आप कैसे हैं। ये पूछते हैं हम हमारे बड़ों से, अजनबी से, मतलब जिनसे लगभग अजनबी है, कभी कभार मिलते हैं, है ना, जिनसे थोड़ी फॉर्मल बातचीत होती है, वहां पूछते हैं आप कैसे हैं। इसको अंग्रेजी में आप कहेंगे हाउ आर यू। क्या पूछेंगे? हाउ आर यू। तो ये सारी चीजें क्या हैं और इन सारी चीजों का क्या महत्व है, मैं बता दूं। Welcome to BE BANKER, स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं Priti mam और आज की क्लास होने वाली है जनरल greeting या सामान्य अभिवादन पर। जी हाँ, मैंने बताया आपको, जो मैं आपको आज कराने वाली हूं वो इतना ही जरूरी है कि इसके ऊपर ना आप अगर किसी नई जगह पे जाओगे ना तो इंसान तुरंत आपको मतलब लगता है कि हाँ इसमें मतलब मैनर्स है, इसमें नहीं है, इस तरीके से। तो आपको अभिवादन करना किसी का बहुत ज़रूरी है। किसी से पहली बार मिल रहे हैं, किसी से बहुत सालों बाद मिले हैं, नॉर्मल किसी से रोज़ भी अगर आप मिलते हैं, तो जब आप किसी का अभिवादन करते हैं, किसी को ग्रीट करते हैं बेसिकली, है ना, ग्रीट करते हैं जब आप किसी को, तो आप एक बहुत ही अपने अच्छा, अपनी अच्छी इमेज उनके सामने छोड़ते हैं। और अगर आपको कोई ग्रीट करे तो, तो सोने पे सुहागा, और बढ़िया है ना, बढ़िया लगता है ना। तो ग्रीटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट और जब आप अंग्रेजी सीख रहे हैं तो ये और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज की क्लास होने वाली है इसी के ऊपर बेस्ड। सबसे पहले सुबह से शुरुआत करते हैं। सुप्रभात, शुभ प्रभात या सुबह का नमस्कार, मतलब सुबह के टाइम पे जो कर रहे हैं आप कह सकते हैं गुड मॉर्निंग। क्या कह सकते हैं? गुड मॉर्निंग। इसका इस्तेमाल आप करेंगे आप रात 12 बजे के बाद से अगले दिन दोपहर के 12 बजे तक आप गुड मॉर्निंग का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है? हाँ, रात 12 बजे के बाद से लेकर के सुबह 5 बजे तक लोग नॉर्मली सोए रहते हैं, तो तब इसका कोई इस्तेमाल नहीं होता है। पर हाँ, 5 बजे के बाद जब आप मॉर्निंग वॉक पे जाएं, जब आप बाहर सब्जी लाने के लिए जाएं, भाजी लाने के लिए जाएं, तो आप कहेंगे गुड मॉर्निंग। क्या कहेंगे? गुड मॉर्निंग। कब तक कहेंगे? दोपहर 12 बजे तक। उसके बाद क्या कहेंगे? 12 तो बज गए, गुड मॉर्निंग का टाइम खत्म। अब क्या कहेंगे? अब आप कहेंगे गुड आफ्टरनून। आफ्टरनून मतलब नून के बाद का समय, आफ्टरनून। आप कहेंगे गुड आफ्टरनून, ये होता है दोपहर का नमस्कार, और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं दोपहर 12 बजे से शाम के 6 बजे तक, शाम के 6 बजे तक। लेकिन आम बोलचाल की भाषा में अगर कहूं तो सूर्यास्त हो गया तो गुड आफ्टरनून सूर्यास्त के पहले तक ही इस्तेमाल करेंगे। सूर्यास्त हो गया उसके लिए हमारे पास कुछ और शब्द है, ठीक है। आप दोपहर 12 बजे से आप मान के चलिए चार, साढ़े चार, पांच बजे तक आप गुड आफ्टरनून का इस्तेमाल कर सकते हैं। मोस्टली 4 बजे तक ही इस्तेमाल होता है, राइट। उसके बाद क्या करेंगे? उसके बाद कहेंगे संध्या का नमस्कार, शुभ संध्या, गुड इवनिंग, क्योंकि संध्या यानी कि इवनिंग, गुड इवनिंग आप कहेंगे और इसका इस्तेमाल आप करेंगे शाम, वही लगभग सूर्यास्त के बाद लगभग 5 बजे से लेकर के रात के 12 बजे तक। जी हाँ, रात के 12 बजे तक आप इस्तेमाल करेंगे गुड इवनिंग का। तो क्या ये सवाल आ रहा है तो फिर मैम गुड नाइट बच गया, गुड नाइट का क्या करेंगे? बताती हूं, बताती हूं, घबराइए नहीं। गुड नाइट का इस्तेमाल आप करेंगे शुभ रात्रि विश करने के लिए या रात्रि का नमस्कार करने के लिए। लेकिन गुड नाइट की खास बात यह है कि गुड नाइट का इस्तेमाल होता है जब आप किसी से विदा ले रहे हो, किसी को अलविदा कह रहे हो, बाय कह रहे हो और वहां सर वहां से आप अपने घर को लौट रहे हो या अपने बेडरूम में सोने जा रहे हो, मतलब उसके बाद फिर अगले दिन सुबह ही भेंट होगी उस इंसान से। तो आप जब विदा ले रहे हो, बाय कह रहे हो, तो आप इस्तेमाल करेंगे गुड नाइट का। आ रही है बात समझ में? कब इस्तेमाल करेंगे गुड नाइट का? जब अलविदा कह रहे हो, विदा ले रहे हो शाम में किसी से। शाम हो रात हो, मान के चलिए पार्टी में गए हैं, पार्टी से लौटते लौटते आपको बज गए साढ़े ग्यारह, तो आप गुड नाइट कह के निकलते हैं, निकलते हैं ना। लेकिन जब पार्टी में गए थे आप, पार्टी में जब आप गए थे तो आप क्या कहते हैं? गुड नाइट कहते हैं या रात हो गई तो गुड नाइट कहते हैं? जी नहीं, आप कहेंगे गुड इवनिंग। जब वहां से निकलेंगे, विदा लेंगे, तब तब कहेंगे गुड नाइट। क्या कहेंगे? गुड नाइट। बढ़ते हैं आगे, क्या हाल है या आप कैसे हैं, हाउ आर यू डूइंग का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हाउ आर यू डूइंग, देखिए हाउ आर यू जो है ना वो बहुत आम है।
आपको अपनी लैंग्वेज अगर थोड़ी स्टैंडर्ड करनी है, थोड़ा और ज़्यादा अच्छा आपको बोलना है, तो आप कह सकते हैं हाउ आर यू डूइंग. क्या कह सकते हैं? हाउ आर यू डूइंग. कैसा चल रहा है? कैसा चल रहा है? बात जिंदगी की हो रही है, है ना, कि लाइफ कैसी चल रही है, पूछते ना कैसा चल रहा है, कहेंगे how is it going. How is it going, क्या हो रहा है, व्हाट्सअप। ये भी एक तरीका होता है, आप कहीं पे गए हैं और वहां पर कुछ लोग ऑलरेडी मौजूद हैं तो आप कहते हैं ना क्या हो रहा है भाई, यानी कि व्हाट्सअप, क्या हो रहा है, व्हाट्सअप, क्या चल रहा है, व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या चल रहा है, व्हाट्स गोइंग ऑन। ये सारे तरीके होते हैं, आप कहीं भी किसी भी पार्टी में कह लीजिए, किसी मीटिंग में कह लीजिए, मतलब इनफॉर्मल मीटिंग में, पिकनिक वगैरह पे गए हुए हैं या किसी के घर गए हम लोग काफ़ी दिनों बाद, तो ये सारे तरीके होते हैं ना जस्ट एक एंट्री करने के, उनका अभिवादन करने के, उनका हाल चाल पूछने के। तो आप कह सकते हैं व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या चल रहा है भाई, व्हाट्स गोइंग ऑन, राइट। अच्छा, ये तो हो गया कि जब आप किसी के यहाँ जाएंगे तो आप क्या कहेंगे। अब आपसे किसी ने अगर पूछा व्हाट्स गोइंग ऑन, तो जवाब भी तो पता होना चाहिए, या आप कैसे हैं, हाउ आर यू, जवाब भी तो पता होना चाहिए। भाई अच्छे हैं, गुड, अच्छे हैं, गुड, अच्छे हैं, ठीक हैं, कहेंगे गुड। देखिए दो तरह की बातें होती है, एक इंसान जिसको आप पसंद करते हैं उनसे बात करना पसंद करते हैं तो उनको तो लंबे जवाब देते हैं हम लोग, ठीक है। और जहां पर आपको बस कुछ एक वर्ड बोल करके भाई हाँ उतनी बात आगे नहीं बढ़ानी है तो सिंपली आप एक वर्ड के बोल के निकल सकते हैं। या अगर आपको घबराहट हो रही है कि भाई कैसे बोलें, मतलब अंग्रेजी में जवाब भी देना है लेकिन उतना समझ नहीं आ रहा है, तो भी सिंगल वर्ड भाई उससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता। सिंगल वर्ड का इस्तेमाल करिए। किसी ने पूछा हाउ आर यू, कहेंगे गुड, सिंपल। आपने अंग्रेजी में जवाब दे दिया, सामने वाले को जवाब मिल गया और आपका काम हो गया, कहेंगे गुड। अच्छा नहीं है, ठीक नहीं है, अगर नहीं है ठीक, कहेंगे नॉट गुड। क्या कहेंगे? नॉट गुड. ठीक है यानी कि फाइन, ठीक है कहेंगे फाइन, उत्कृष्ट, ठीक है, उत्कृष्ट है मतलब बढ़िया है, मतलब कहेंगे फाइन। अच्छा, बहुत अच्छा, कुछ कहना हो कहेंगे ग्रेट। क्या कहेंगे? ग्रेट। ठीक ही है कहते हैं ना, हाँ ठीक ही है मतलब नॉट बैड, ठीक ही है या बुरा नहीं है, कहेंगे नॉट बैड, ठीक चल रहा है मतलब नॉट बैड। ठीक ठाक या काफी अच्छा, दोनों में से कुछ कहना हो कहेंगे प्रिटी गुड। क्या कहेंगे? प्रिटी गुड। इसको कहना हो कि हाँ भाई बढ़िया ही चल रहा है, मतलब प्रिटी गुड। कुछ नहीं, पूछता है ना कोई कोई, क्या चल रहा है? कहेंगे कुछ नहीं या कुछ भी तो नहीं। अगर ऐसा जवाब देना हो कहेंगे नथिंग। एक वर्ड का जवाब दीजिए, है ना, कहेंगे नथिंग। ज्यादा कुछ नहीं, कहेंगे नॉट मच। ज्यादा कुछ नहीं, नॉट मच। अगर लंबा जवाब देना हो, फॉर्मल जवाब देना हो, मैं ठीक हूं, क्या कहेंगे? मैं ठीक हूं, आई एम फाइन। मैं ठीक हूं, आई एम फाइन। मैं ठीक नहीं हूं, आई एम नॉट फाइन। मैं ठीक नहीं हूं, आई एम नॉट फाइन। आपको देखकर खुशी हुई, गुड टू सी यू। किसी से अगर आप मिले हैं और आपको कहना है कि भैया उनसे मिलके आपको बहुत बढ़िया लगा, कहेंगे गुड टू सी यू। आपको देखकर खुशी हुई, गुड टू सी यू। आपको भी देखकर खुशी हुई। अब किसी ने आपको कहा है कि आपको देखकर खुशी हुई तो आपका भी तो जवाब देना बनता है ना, तो क्या कहेंगे कि आपको भी देखकर खुशी हुई, good to see you too. एक बस शब्द का एडिशन यहाँ पर होगा, टी डबल ओ, कहेंगे good to see you too. आपको भी देखकर खुशी हुई, good to see you too. मैं अच्छा हूं या मैं ठीक हूं, मैं बढ़िया हूं, कहेंगे I am doing great. I am doing great. बहुत अच्छा, धन्यवाद। किसी ने कोई काम कर दिया आपका, आपको बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा, धन्यवाद, very well thanks. Very well thanks. आपसे मिलकर अच्छा लगा, नाइस टू मीट यू। आपसे मिलकर अच्छा लगा, नाइस टू मीट यू। जवाब, आपसे भी मिलकर बहुत अच्छा लगा, nice to meet you too. आपसे मिलकर भी अच्छा लगा, nice to meet you too. Thanks. किसी ने कहा अगर आपके लिए, आपको कुछ कहा, मतलब आपने कुछ कर दिया तो सामने वाले ने आपको शुक्रिया अदा किया, तो आप, मतलब आपने शुक्रिया अदा किया, आप कहेंगे थैंक्स। या फिर किसी ने आपको अगर बोला कि आपसे मिलकर अच्छा लगा तो भी आप कह सकते हैं थैंक्स। आप क्या कहेंगे? थैंक्स। थैंक्स अगर आपको फॉर्मल तरीके से बोलना हो, कहेंगे थैंक यू। क्या कहेंगे? थैंक यू। देखिए थैंक्स इनफॉर्मल है, थैंक यू फॉर्मल है। आप अब डिसाइड कर लें कि आपको कहाँ क्या यूज करना है। आप ऑफिस में हैं, अपने कलीग से बात कर रहे हैं तो आप थैंक यू का इस्तेमाल करेंगे, दोस्तों के साथ हैं थैंक्स का इस्तेमाल करेंगे। कृपया, ये होता है रिक्वेस्ट करना, है ना, कि प्लीज इसे कर दो, कृपया इसे कर दें, कहेंगे प्लीज। ये रिक्वेस्ट का एक तरीका होता है, कहते हैं प्लीज।
माफ कीजिएगा या क्षमा कीजिएगा, कहेंगे एक्सक्यूज मी। क्या कहेंगे? एक्सक्यूज मी। देखिए अब एक्सक्यूज मी जो है ये अपने आप में बहुत बढ़िया सा शब्द है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप कहीं पर भी हो, आपको किसी से भी बात करनी हो, कहीं पर भी आपको एंट्री करनी हो या आपको समझ नहीं आ रहा है, किसी से पूछना हो, सबसे बढ़िया है एक्सक्यूज मी। क्या है? एक्सक्यूज मी। आप जैसे ही किसी ने किसी से आपने कहा एक्सक्यूज मी, उसके बाद आप उससे कोई, कोई भी बात, मतलब एक झिझक होती है ना कि कैसे पूछें जा करके, कैसे बोलें, अरे सुनते हो ऐसा, ऐसे तो आप बोलते नहीं अजनबी के साथ, राइट। ऑफिसेज में आप कभी मान लीजिए एयरपोर्ट जाते हैं टिकट कराने, या नॉर्मली किसी ऑफिस में जाते हैं कुछ काम कराने, तो आपको झिझक होती होगी कि कैसे किसी से बात करें। आप इस्तेमाल करिए एक्सक्यूज मी का, यकीन मानिए उसके बाद की बात आप खुद ही कर लेंगे बढ़िया तरीके से और आपकी इमेज भी बहुत बढ़िया बनती है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अलविदा कहना हो किसी को, सलाम कह के निकलना हो, कहेंगे बाय। क्या कहेंगे? कहेंगे बाय। अलविदा या सलाम का ही एक और तरीका है गुड बाय। क्या है? Good bye. अगेन फर्क क्या है दोनों में? बाय थोड़ा इनफॉर्मल है, गुड बाय फॉर्मल है, राइट। आगे बढ़ते हैं। सी यू, किसी से फिर मिलना हो या अगले दिन मिलते मिल ही मिलने ही वाले हैं या जल्दी ही मिलने वाले हैं, तो या मिलने की उम्मीद रखते हैं तो कहेंगे फिर मिलते हैं, यानी कि सी यू। क्या कहेंगे? सी यू. बाद में मिलते हैं, मतलब किसी से बहुत जल्दी अभी फिर से फटाक से मिलना नहीं है, है ना, बाद में कभी देखेंगे। सी यू लेटर, बाद में मिलते हैं, सी यू लेटर. कल मिलते हैं, जिनसे नेक्स्ट फिर से कल ही मिलना है, फिर कल मिलते हैं, सी यू टुमारो। क्या कहेंगे? सी यू टुमारो। ख्याल रखना, टेक केयर। ख्याल रखना कहेंगे टेक केयर। आपका दिन शुभ हो या आपका दिन अच्छा हो, कहेंगे हैव अ नाइस डे। क्या कहेंगे? हैव अ नाइस डे। ये विश करना भी ना बहुत बढ़िया होता है। किसी को आप अगर इस तरीके से विश करते हैं ना कि आपका दिन अच्छा हो, आपका दिन शुभ हो, कहते हैं हैव अ नाइस डे, मतलब आप उनके लिए मंगल कामना कर रहे हैं, आप उनको उनके लिए अच्छा सोच रहे हैं, इसीलिए तो आप कह रहे हैं कि हैव अ नाइस डे। अरे या किसी का ध्यान आकृष्ट करने के लिए अपनी ओर, है ना, किसी को अरे इस तरीके से बोलते हैं ना, ए अरे अहो ऐसे बोलते हैं ना, यानी कि ध्यान जब आपको किसी का आकृष्ट करना हो, कहेंगे अंग्रेजी में हे। क्या कहेंगे? कहेंगे हे। ये याद रखिएगा, काफी इनफॉर्मल है और ये ध्यान आकृष्ट करने के लिए ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। हे मतलब टोकना है ना किसी को, किसी को टोकेंगे, कोई परिचित मिल गया टोकेंगे, समझ में नहीं आ रहा कैसे बोले, भीड़ है तो हे करके चिल्लाते हैं तो लोग घूम के देखते हैं ना, तो ये ध्यान आकृष्ट करने के लिए आप इस्तेमाल करेंगे हे का। आपसे मिलकर खुशी हुई, प्लीज्ड टू मीट यू। आपसे मिलकर खुशी हुई, प्लीज्ड टू मीट यू। आप कैसे हैं आप कैसे हैं? How do you do आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। How do you do आप बहुत ही ज़्यादा फॉर्मल है तो आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं कहीं पर भी। आप कैसे हैं? How do you do आप कैसे हैं का ही एक और आप इस्तेमाल कर सकते हैं। How about you ये कब इस्तेमाल करेंगे? समझिए। आपसे किसी ने कहा आप कैसे हैं, आपसे किसी ने पूछा आप कैसे हैं, आपने जवाब दिया बढ़िया है, आप बताइए आप कैसे हैं। अगला सवाल हमारा ये होता है ना सामने वाले से कि भाई आप बताइए आप कैसे हैं। How about you क्या इस्तेमाल करेंगे? How about you मतलब ये पूरा इस तरीके से इस्तेमाल होगा। किसी ने पूछा how are you, आप जवाब देंगे I am fine, how about you, या what about you. आप इस, इस तरीके से इसको पूरे कॉन्वर्सेशन को आप कर सकते हैं। आपको देखकर बहुत अच्छा लगा, आपको देखकर बहुत अच्छा लगा। It is great to see you, it is great to see you. बहुत समय से मिले नहीं, कहते हैं ना अरे भाई बहुत समय से मिले नहीं, लॉन्ग टाइम नो सी। या फिर कहते हैं ना कि अरे आप तो ईद का चांद हो गए हैं, लॉन्ग टाइम नो सी। जी हाँ, यही इसकी अंग्रेजी होती है। बहुत दिनों से मिले नहीं, कहाँ थे, कहाँ गायब थे, अरे आप तो ईद का चांद हो गए, लॉन्ग टाइम नो सी। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक अरसा हो गया या काफी वक्त हो गया है, it's been a while, it's been a while. ठीक है, it's all right. ठीक है, it's all right. आप ठीक हो या क्या आप ठीक हैं? Are you okay? क्या आप ठीक हो? Are you okay? तो भाई कैसी लगी आज की क्लास? बढ़िया लगी? कमेंट करके जल्दी से बताइए क्लास कैसी लगी। क्लास पसंद आई है तो क्लास को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। और ये आज की क्लास हो गई यहाँ पर ख़त्म, जहाँ पर हमने सीखा ग्रीट करना, अभिवादन करना किसी का, जो कि बहुत अहम हिस्सा है बातचीत का, कॉन्वर्सेशन का, है ना। तो क्लास तो हो गई। अब मैं बता दूं कि टेंस की ई बुक आ चुकी है, है ना। नहीं मिली है अभी तक? मिली है? नहीं मिली है तो टेलीग्राम पर आइए, वहां पर पता कर लीजिए कि आप टेंस की ई बुक कैसे प्राप्त कर सकते हैं। बेसिक प्लस स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स, जो कि एक फ्री स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स है, और इसकी ई बुक भी अवेलेबल है, तो ये भी अगर आपको नहीं मिली है अभी तक तो आप टेलीग्राम पर आइए और पता कर लीजिए आप कैसे फ्री स्पोकेन इंग्लिश का course, basic plus spoken English का कोर्स, जो कि एक फ्री, बिल्कुल फ्री स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स है, आप इसको कैसे कर सकते हैं। मिनी स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स और इसकी ई बुक के लिए भी टेलीग्राम पर ही आना होगा। टेलीग्राम पर आएंगे, सर्च करेंगे BE BANKER लिख करके, बता दूं सबसे पहला सर्च मिलेगा, लिखा हुआ मिलेगा BE BANKER एजुकेशन सॉल्यूशन। वही ऑफिशियल चैनल है, वही ऑफिशियल पेज है, उन्नीस हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं, वहीं पर जुड़ेंगे।
और जुड़कर रोज की क्लासेस करेंगे, हम लोग फ्री में कोर्सेज करेंगे, रोज की क्लासेस आपको फोन पर मिला करेंगी एंड मैनी मोर। आप इस लिंक के जरिए आ सकते हैं, इस नंबर के जरिए भी आ सकते हैं। दोनों ही केसेस में आप सीधे सीधे जो आपको सर्च मिलेगी वो हमारे ऑफिशियल पेज की ही मिलेगी। वहां पर आपको एक ज्वाइन बटन मिला हुआ दिखा दिखेगा, वहां पर आपको क्लिक करके पेज को ज्वाइन कर लेना है और रोज की क्लासेस को वहां पर अटेंड कर लेना है, राइट। वहां पर आप इसके अलावा रोज़ की क्लासेस के अलावा हमारी जो ई बुक्स अवेलेबल हैं उनके बारे में पता कर सकते हैं, हमारी जो कोर्सेज अवेलेबल हैं पेड कोर्सेज, फ्री कोर्सेज, उनके बारे में पता कर सकते हैं। पेड कोर्सेज में आपके लिए है प्रीमियम स्पोकेन इंग्लिश का कोर्स, जिसमें आपको रोज़ क्लासेस मिलती हैं, उन क्लासेस की रोज़ नोट्स मिलती है, होमवर्क मिलता है, उसके ऊपर बेस्ड आंसर शीट मिलती है, डाउट क्लासेस मिलते हैं, पूरी कोर्स खत्म होने पर पूरी की पूरी ई बुक भी मिलती है। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी जब आप इसमें एडमिशन लेंगे। आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं इसके लिए आपको पता करना होगा टेलीग्राम पर कि मैं एडमिशन लेना चाहता हूं या चाहती हूं, इसकी बैच कब से शुरू हो रही है, आप ज़रा पता कर लें। बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स है, बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स है, ये कोर्सेज भी अपने आप में प्रीमियम कोर्सेज हैं। अगेन से रोज़ क्लासेस दी जाती हैं, क्लासेस की नोट्स दी जाती है और ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं जानकारी इन चीज़ों की टेलीग्राम पर। तो जल्दी से आप आए टेलीग्राम पर और पता कर लें कि आपको इनमें से कौन सा, आप डिसाइड कर लें कौन सा कोर्स करना है और उस कोर्स के रिगार्डिंग आप डिसाइड टेलीग्राम पर बात कर लें कि भाई मुझे ये वाली कोर्स करनी है, राइट। और तब तक मैं मिलती हूँ आपसे आपकी अगली क्लास में। Till then, thank you so much for watching, stay tuned.